The Indian Express में छपे लेख, partly free और फ्रीडम हाउस द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट डेमोक्रेसी अंडर सीज के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें team दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह Audio Article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के शासन खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
यह अक्सर ही देखा जाता है कि जब कोई अंतर्राष्ट्रीय संगठन या सूचकांक हमारी तारीफ करता है तो हम उस पर गर्व महसूस करते हैं और उसे सरकार की सफल नीतियों का नतीजा बताते हैं। लेकिन जैसे ही कोई रिपोर्ट हमारी आलोचना करती है तो उस रिपोर्ट पर ही सवाल उठाना शुरू कर देते हैं। अमेरिकी एनजीओ फ्रीडम हाउस की हालिया रिपोर्ट के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। दुनिया भर में लोकतंत्र की स्थिति पर नजर रखने वाले फ्रीडम हाउस की ताज़ा रिपोर्ट इसी कारण खासा चर्चा में है। रिपोर्ट की माने तो भारत के नागरिकों की आज़ादी में कमी आई है। रिपोर्ट के मुताबिक अब भारत की स्थिति स्वतंत्र से आंशिक रूप से स्वतंत्र वाली हो गई है। राजनीतिक अधिकारों और नागरिक आज़ादी को लेकर तमाम देशों में हुई इस रिसर्च में भारत की रैंकिंग तेरासी से फिसलकर अट्ठासीवें पायदान पर आ गई है। रिपोर्ट की माने तो नरेंद्र मोदी सरकार के नेतृत्व में देश सत्तावाद की तरफ बढ़ रहा है। दूसरी ओर भारत सरकार ने भी एक प्रेस नोट जारी कर इस रिपोर्ट को भ्रामक, गलत और अनुचित बताया है। जिन जिन पहलुओं पर रिपोर्ट में सरकार की आलोचना की गई है, उन पर बिंदुवार सरकार ने सफाई दी है। हालांकि हाल के दिनों में अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने आज़ादी और लोकतंत्र पर जितनी भी रिपोर्ट्स जारी की हैं, उन तमाम रिपोर्ट्स में भारत की रैंकिंग में गिरावट देखी गई है। यानी सभी रिपोर्ट्स एक ही दिशा में अपनी राय दे रही हैं। ऐसे में यह देखने की जरूरत है कि इन रिपोर्ट्स में किन किन पहलुओं पर भारत की आलोचना की गई है और इसके दावों में कितना दम है। सवाल है कि क्या फ्रीडम हाउस की यह रिपोर्ट भारत की सही तस्वीर पेश करती है? अगर रिपोर्ट की चिंताएं वाजिब हैं तो आलोचनाओं को भ्रामक बताने के बजाय सरकार को संजीदगी से विचार करने की जरूरत है, क्योंकि यह रिपोर्ट नागरिकों की आज़ादी और उनके अधिकारों से सीधे तौर पर जुड़ रही है। इसलिए रिपोर्ट की बातें काफी अहम हैं। आइए इन्हीं पहलुओं पर विचार करते हैं। सबसे पहले फ्रीडम हाउस रिपोर्ट की मुख्य बातों पर एक नजर डालते हैं। दरअसल यह अमेरिकी संस्था फ्रीडम हाउस की सालाना रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में दुनिया भर के 211 देशों में आज़ादी और अधिकार की स्थिति का जायजा लिया गया है। इसमें राजनीतिक अधिकारों के तहत चुनावी प्रक्रिया, राजनीतिक बहुलवाद और भागीदारी एवं सरकारी कामकाज जैसे संकेतक शामिल हैं। वहीं नागरिक आज़ादी के तहत अभिव्यक्ति एवं विश्वास की आज़ादी, संबद्ध एवं संगठनात्मक अधिकार, कानून का शासन और व्यक्तिगत स्वायत्तता व व्यक्तिगत अधिकारों जैसे संकेतकों को शामिल किया गया है।
इन्हीं संकेतकों के आधार पर बताया जाता है कि कोई देश कितना आज़ाद है या फिर आज़ाद नहीं है। इस रिपोर्ट में फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन को सबसे आज़ाद देश बताया गया है। इन तीनों ही देशों को 100 में से 100 स्कोर मिले हैं। वहीं सीरिया और तिब्बत की स्थिति सबसे खराब बताई गई है। दोनों को ही एक एक स्कोर दिया गया है। पिछले पंद्रह सालों में वैश्विक लोकतंत्र में गिरावट की ओर इशारा करते हुए रिपोर्ट ने कहा है कि दुनिया की लगभग पिचहत्तर फ़ीसद आबादी ऐसे देशों में निवास करती है, जहाँ पिछले कुछ सालों में लोकतंत्र और स्वतंत्रता की स्थिति में गिरावट आई है। डेमोक्रेसी अंडर सीज शीर्षक वाली इस रिपोर्ट में भारत के स्कोर में भी गिरावट की बात कही गई है। पिछली बार जहाँ भारत का स्कोर इकहत्तर था, वहीं इस साल घटकर सड़सठ हो गया है। कुल 211 देशों की सूची में भारत की रैंकिंग 88 बताई गई है। पिछले साल के मुकाबले भारत को पाँच पायदान का नुकसान हुआ है। सबसे अहम बात है कि भारत को आंशिक आज़ादी वाले देश की फेहरिस्त में रखा गया है। सीधे शब्दों में कहा जाए तो इस देश के नागरिक पूरी तरह आज़ाद नहीं हैं। रिपोर्ट ने लॉकडाउन के दौरान प्रवासी श्रमिकों के लिए सही इंतज़ाम न करने पर सरकार पर कई सवाल खड़े किए हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रवासी आबादी ने लॉकडाउन के दौरान कई कठिनाइयों का सामना किया। प्रवासी मजदूरों को शहरों में बुनियादी सेवाएँ मुहैया नहीं कराई गई, जिसके चलते उन्हें हज़ारों मील की यात्रा पैदल ही करनी पड़ी। रिपोर्ट ने इस विस्थापन को अनियोजित और खतरनाक बताया है। इससे पहले नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले प्रदर्शनकारियों पर सरकार की कार्रवाई और फिर दिल्ली दंगे में हुई क्षति पर भी रिपोर्ट ने सरकार को घेरा है। रिपोर्ट के मुताबिक आम नागरिकों द्वारा सरकार की कथित आलोचना को दंडित करने के लिए औपनिवेशिक युग के कानून तेज़ी से लागू हो रहे हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि नागरिकता कानून का विरोध करने वालों के खिलाफ सरकार ने राजद्रोह कानून के तहत कार्रवाई की। वहीं दिल्ली दंगों में पुलिस की कार्रवाई को पक्षपाती बताते हुए एक समुदाय विशेष के लिए इसे खतरनाक बताया है। रिपोर्ट की माने तो प्रेस की आज़ादी पर हमलों में नाटकीय रूप से वृद्धि दर्ज हुई है। आलोचनात्मक मीडिया की आवाज़ को दबाने के लिए मानहानि, देशद्रोह और अवमानना जैसे साधनों का प्रयोग किया जा रहा है। वहीं रिपोर्ट ने दावा किया है कि भारत एक वैश्विक लोकतांत्रिक नेता के रूप में अपनी पहचान खोता जा रहा है। समावेशी एवं सभी के लिए समान अधिकारों जैसे बुनियादी मूल्यों की कीमत पर संकीर्ण हिंदू राष्ट्रवादी हितों में उभार देखा जा रहा है। रिपोर्ट ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने भेदभावपूर्ण नीतियों को अपनाया है, जिससे मुस्लिम आबादी को प्रभावित करने वाली हिंसा में वृद्धि हुई है। रिपोर्ट ने माना है कि संविधान नागरिक आज़ादी की गारंटी देता है, लेकिन मोदी सरकार में पत्रकारों, गैर सरकारी संगठनों और अन्य सरकारी आलोचकों का उत्पीड़न काफ़ी बढ़ गया है। मुस्लिम, दलित और आदिवासी आर्थिक और सामाजिक रूप से हाशिए पर हैं। रिपोर्ट ने इंटरनेट के मुद्दे पर भी सरकार को घेरा है।
2020 में कश्मीर और देश के कई राज्यों में इंटरनेट शटडाउन के कारण सरकार की आलोचना हुई है। इंटरनेट शटडाउन के चलते भारत को 100 में से इक्यावन स्कोर दिया गया है। कुल मिलाकर देखें तो राजनीतिक अधिकारों और नागरिक आज़ादी के मुद्दे पर देश की स्थिति को आंका गया है। हालाँकि राजनीतिक अधिकारों पर भारत की स्थिति बेहतर बताई गई है। इसमें भारत को 40 में से 34 नंबर दिए गए हैं। लेकिन नागरिक आज़ादी के पहलू पर भारत के प्रदर्शन को निराशाजनक बताया गया है। इसमें भारत को 60 में से 33 नंबर मिले हैं। ज़ाहिर है, आज़ादी के मसले पर भारत की स्थिति चिंताजनक बताई गई है। हालाँकि भारत सरकार ने Freedom House की इस रिपोर्ट को भ्रामक और गलत बताकर खारिज कर दिया है। सरकार ने सफ़ाई में बिंदुवार रिपोर्ट के दावों को खारिज किया है। आइए जानते हैं कि सरकार ने क्या कहा है। भारत में आज़ादी को लेकर जहाँ Freedom House के अपने दावे हैं, वहीं भारत सरकार के भी अपने दावे हैं। एक प्रेस रिलीज़ के ज़रिए सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने रिपोर्ट के दावों को भ्रामक और अनुचित बताया है। दिल्ली दंगों और भारत में मुसलमानों के खिलाफ भेदभावपूर्ण नीति बनाने के दावे को खारिज करते हुए सरकार ने कहा कि भारत सरकार अपने सभी नागरिकों के साथ समानता का व्यवहार करती है। सभी कानून देश के संविधान के तहत काम करते हैं और वे बिना किसी भेदभाव के लागू हैं। दिल्ली दंगों में कानून प्रवर्तन मशीनरी में निष्पक्ष और उचित तरीके से काम किया। राजद्रोह कानून के इस्तेमाल पर सरकार ने कहा कि कानून व्यवस्था और पुलिस भारत के शासन के संघीय ढांचे के तहत राज्य के विषय हैं। अपराधों की जाँच, मुकदमा, जीवन और संपत्ति की रक्षा आदि सहित कानून व्यवस्था बनाए रखने का दायित्व मुख्य रूप से राज्य सरकारों के पास है। इसलिए कानून प्रवर्तन प्राधिकरणों द्वारा सार्वजनिक व्यवस्था की रक्षा के लिए सही कदम उठाए गए थे। लॉकडाउन के दौरान प्रवासी मजदूरों के विस्थापन पर जवाब देते हुए सरकार ने कहा कि खाद्य पदार्थ, स्वास्थ्य, निराश्रितों और प्रवासी कामगारों को आश्रय मुहैया कराने के लिए राज्य सरकारों को राज्य आपदा राहत कोष के इस्तेमाल की अनुमति दी गई थी। सरकार ने प्रवासी कामगारों को नियंत्रित क्षेत्रों के बाहर विभिन्न गतिविधियों से जोड़े जाने की अनुमति भी दी थी, जिससे उनके लिए आजीविका सुनिश्चित हुई। सरकार ने एक दशमलव सात लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज का भी ऐलान किया, जिसमें प्रवासी कामगारों को भी शामिल किया गया। मानवाधिकार के सवालों पर भी सरकार ने प्रतिक्रिया दी है। इसके लिए भारतीय संविधान और मानवाधिकार सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे सहित विभिन्न कानूनों के तहत पर्याप्त सुरक्षा देने की बात कही गई है। सरकार ने कहा कि मानवाधिकारों के बेहतर संरक्षण और इस विषय से जुड़े मसलों के लिए एक राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राज्य मानवाधिकार आयोगों की व्यवस्था की गई है। पत्रकारों और शिक्षाविदों को धमकी देने के सवाल पर सरकार ने कहा कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 अभिव्यक्ति की आज़ादी का प्रावधान करता है। चर्चा, बहस और असंतोष भारतीय लोकतंत्र का हिस्सा है। भारत सरकार पत्रकारों सहित देश के सभी नागरिकों की सुरक्षा को सर्वोच्च अहमियत देती है। इंटरनेट शटडाउन की बात पर सरकार ने कहा कि व्यापक सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के मकसद से इंटरनेट सेवाओं के अस्थायी निलंबन का सहारा लिया जाता है। इसके लिए बाकायदा दूरसंचार अस्थायी सेवा निलंबन, लोक आपात और लोक सुरक्षा नियम 2017 के प्रावधानों का पालन किया जाता है। ये नियम भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम अठारह के तहत जारी किए जाते हैं। फिर सवाल है कि आखिर लोकतंत्र की क्या परिभाषा है? अगर लोकतंत्र की परिभाषा की बात करें तो इसका शाब्दिक अर्थ ही इसे बखूबी परिभाषित करता है। यह लोक और तंत्र दो शब्दों से बना है। इसमें लोक का अर्थ लोग, तंत्र का अर्थ प्रणाली होता है, यानी एक ऐसा सिस्टम जिसमें लोगों का शासन हो। इस प्रणाली में लोग अपना प्रतिनिधि खुद चुनते हैं और वे प्रतिनिधि शासन की ज़िम्मेदारी संभालते हैं। चूँकि जनता इसमें सर्वोपरि होती है, इसलिए इसकी मूल बात यह है कि यह व्यवस्था लोगों के सम्मान को बढ़ाती है। लोकतंत्र राजनीतिक समानता के सिद्धांत पर आधारित है, जहाँ सभी धर्म, वर्ग और जाति को समान दर्जा हासिल होता है। यहाँ सरकार से उम्मीद की जाती है कि वह किसी विशेष धर्म, जाति या वर्ग का प्रतिनिधित्व न करके सभी को समान नज़रों से देखेगी। दरअसल सरकार की इसी भावना को लोग आज़ादी के रूप में देखते हैं, क्योंकि जिस देश में यह व्यवस्था नहीं है, उस देश के लोग खुद को आज़ाद महसूस नहीं कर सकते। वहाँ जनता पर कई तरह की पाबंदियाँ होती हैं, लेकिन एक लोकतांत्रिक देश में सरकार निष्पक्ष होती है और सभी नागरिकों पर समान कानून लागू होता है। लेकिन लोकतंत्र में भूल चूक होती रहती है और इसमें कोई बुराई भी नहीं है। इसलिए यह एक बहस का मुद्दा भी बना रहता है कि सरकारें लोकतंत्र की भावना के अनुरूप काम कर रही हैं या नहीं। यह कारण है कि समय समय पर सरकार की आलोचना होती रहती है और कई रिपोर्ट्स में इसके लिए नसीहतें भी होती हैं। Freedom House की हालिया रिपोर्ट इसी की एक बानगी है, लेकिन सरकार ने खंडन कर रिपोर्ट के दावों को खारिज कर दिया है। ऐसे में सवाल है कि आगे की राह क्या हो। यह सच है कि Freedom House Report ने नागरिक आज़ादी को लेकर सरकार को घेरने की कोशिश की है, लेकिन भारत सरकार ने बिंदुवार जवाब देकर एक सकारात्मक कदम उठाया है। सरकार ने ऐसा कर कानून और विधि के प्रति लोगों के भरोसे को मज़बूत करने की कोशिश की है। सरकार ने यह ठीक ही कहा है कि सरकार के सभी काम संविधान और कानून के तहत होते हैं। होने भी यही चाहिए। एक लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित सरकार की यह खासियत है कि वह कानून के दायरे में रहकर निष्पक्षता से काम करे। Freedom House के दावों को सरकार द्वारा खारिज करने की पहल की सराहना होनी चाहिए, लेकिन इस रिपोर्ट द्वारा भारत में आज़ादी के प्रति जताई गई चिंताओं को पूरी तरह नजरअंदाज करना अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने जैसा होगा। दरअसल सरकार को चाहिए कि Freedom House की इस रिपोर्ट पर गहन विचार करें। जिस तरह क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग के टॉप 100 में 12 भारतीय संस्थानों को शामिल होने और ease of doing business ranking में पिछले पाँच सालों में उनासी पायदान बेहतर करने पर हम खुशी ज़ाहिर कर रहे हैं, उसी तरह अगर आलोचनाओं का सामना करना पड़ता है तो हमें इस पर विचार करना चाहिए। केवल Freedom House की रिपोर्ट में भारत पिछड़ता तो ठीक था, लेकिन हालिया सालों में इस तरह की कई रिपोर्ट्स में भारत को पिछड़ता हुआ बताया गया है। अभी फरवरी में ही द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत दो स्थान फिसलकर इक्यावन से तिरपनवें स्थान पर आ गया है। इसी तरह मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भी भारत को 17 पायदानों का नुकसान हुआ। 2019 में जहाँ भारत चौरानवें पायदान पर था, वहीं 2020 में भारत 111वें पायदान पर आ गया। इसके अलावा ग्लोबल प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भी भारत 180 देशों की सूची में 142वें स्थान पर पहुँच गया। 2019 में भारत की रैंकिंग 140 थी। 2016 में तो भारत 133वें पायदान पर था। कुल मिलाकर देखें तो ये सभी रैंकिंग आज़ादी और लोकतंत्र से ताल्लुक रखती हैं और इन सभी में ही भारत पिछड़ता हुआ दिख रहा है। ज़ाहिर है, एक ही दिशा में अपनी राय रखने वाले इन सूचकांकों में कई संकेत छुपे हैं। होना तो यह चाहिए कि अगर लोकतांत्रिक मूल्यों से जुड़ी कोई आलोचना होती है तो ऐसे संस्थानों के इरादों पर शक ना करके सरकार को गंभीरतापूर्वक इसकी जाँच परख करनी चाहिए, क्योंकि बेचैन कर देने वाले ऐसे सवालों से आँख मूंदना किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए सकारात्मक प्रवृत्ति नहीं हो सकती। यह इसलिए भी ज़रूरी है कि ये रिपोर्ट्स और सूचकांक वैश्विक पटल पर हमारी छवि पेश करते हैं। लिहाजा इन रिपोर्ट्स को यूँ ही नकारा नहीं जा सकता। समझना होगा कि फ्रीडम हाउस की रैंकिंग में भारत की गिरावट न केवल सरकार, बल्कि इससे संबंधित संस्थानों और नागरिक समाज के लिए भी एक चुनौती है। आज़ादी और लोकतंत्र पर नज़र रखने वाली ये संस्थाएँ एक प्रहरी की तरह होती हैं, जिनकी रिपोर्ट्स लोकतंत्र को सजग और सतर्क रखने के लिए बेहद ज़रूरी होती हैं। इसलिए हर संजीदा आलोचना का सम्मान होना चाहिए और उसे गंभीरता से लेना चाहिए, ताकि हम अपने सिस्टम को ज़्यादा से ज़्यादा न्यायपूर्ण बनाए रख सकें। आइए नोट करते हैं आज का सवाल। हाल के सालों में भारत सरकार ने आलोचना करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की रिपोर्ट्स का खंडन कर सफ़ाई दी है। आपकी राय में सरकार का यह कदम कितना न्यायोचित है? टिप्पणी कीजिए।